आप सभी का FD क्लासेस में स्वागत है। आज हम 16 मार्च को जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं उन सभी क्वेश्चन को देखेंगे। यदि आपको किसी भी क्वेश्चन में किसी भी प्रकार का डाउट हो तो कमेंट जरूर कर दिया करें। और हाँ, यदि आप हमारे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर करें। साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें जिससे कि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। चलिए आज का पहला प्रश्न देखिए। हाल ही में विमोचित किताब यात्रा किससे संबंधित है? तो इनका सही आंसर होगा यात्रा किताब विशेष संरक्षित जनजाति पर आधारित एक किताब है। याद रखेंगे, डॉक्टर राजीव साहू द्वारा लिखित किताब यात्रा विशेष संरक्षित जनजातियों पर आधारित है, जिसका विमोचन हाल ही में मुख्यमंत्री भूपेश बघेल द्वारा किया गया है। याद रखेंगे, यात्रा किताब के लेखक डॉक्टर राजीव साहू द्वारा लिखा गया है यात्रा किताब। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से किस ग्राम पंचायत को स्वच्छ सुजल शक्ति सम्मान 2023 से सम्मानित किया गया? वेरी वेरी आईएमपी क्वेश्चन है। इनका सही आंसर होगा ग्राम पंचायत पतोरा को स्वच्छ सुजल शक्ति सम्मान 2023 से सम्मानित किया गया है। याद रखेंगे, यह पुरस्कार दुर्ग जिले के पतोरा ग्राम पंचायत की सरपंच अंजिता साहू को दिया गया है। अंजिता साहू ने गांव में स्लज वाटर ट्रीटमेंट के लिए उत्कृष्ट कार्य किया है। अंजिता साहू के अलावा डोंगरगांव जिले के बड़े राजपुर ब्लॉक की ग्राम पंचायत विश्रामपुरी मां महामाया महिला एवं स्व सहायता समूह के अध्यक्ष सरोजनी चांदेकर को ODPF plus ग्राम विकास में उत्कृष्ट भूमिका निभाने के लिए जल शक्ति मंत्रालय भारत सरकार द्वारा स्वच्छ सुजल शक्ति सम्मान 2023 दिया गया है। याद रखेंगे, जल शक्ति मंत्रालय भारत सरकार द्वारा दिया गया है। यह सम्मान 2023 के लिए दिया गया है, इसे भी याद रखेंगे। चलिए अगला प्रश्न देखिए, दुनिया का शीर्ष हथियार आयातक कौन सा देश बना है? तो इनका सही आंसर होगा भारत दुनिया का शीर्ष हथियार आयातक देश बना है। याद रखेंगे, Stockholm International Peace Research Institute की रिपोर्ट 2023 के अनुसार भारत 2022 में दुनिया का शीर्ष हथियार आयातक बना रहा, लेकिन 2013, 2017 और 2018 से 2022 के बीच इसके आयतन में 11% की कमी आई है। रिपोर्ट के अनुसार अमेरिका पिछले पाँच वर्षों में दुनिया का सबसे बड़ा सैन्य निर्यातक था, जिसका वैश्विक निर्यातक में 40% हिस्सा था। इसके बाद रूस और फ्रांस का स्थान है। याद रखेंगे, सबसे ज़्यादा हथियार निर्यातक देश इसमें अमेरिका, रूस और फ्रांस का स्थान आता है। अगला प्रश्न देखिए, किस स्थान पर संचालित पहाड़ी मैना प्रजनन केंद्र को बंद करने का निर्णय लिया गया है? तो इसका सही आंसर होगा बस्तर में संचालित पहाड़ी मैना प्रजनन केंद्र को बंद करने का निर्णय लिया गया है। याद रखेंगे, बस्तर के कांकेर घाटी स्थित पहाड़ी मैना प्रजनन केंद्र को बंद करने का फैसला लिया गया है। छत्तीसगढ़ की राजकीय पक्षी पहाड़ी मैना के प्रजनन को लेकर उन्नीस सौ बयानवे से प्रयास शुरू किया गया था। अगला प्रश्न देखिए, छत्तीसगढ़ के किस साहित्यकार को पेन अमेरिका लिटरेरी अवार्ड दिए जाने की घोषणा की गई है? तो इनका सही आंसर होगा विनोद कुमार शुक्ला जी को पेन अमेरिका लिटरेरी अवार्ड दिए जाने की घोषणा की गई है। याद रखेंगे, विनोद कुमार शुक्ला को पेन अमेरिका लिटरेरी अवार्ड दिए जाने की घोषणा की गई है। छत्तीसगढ़ के साहित्यकार तथा हिंदी के शीर्ष कवि, कहानीकार, उपन्यासकार विनोद कुमार शुक्ला जी को पेन अमेरिका लिटरेरी अवार्ड से सम्मानित करने की घोषणा की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, छत्तीसगढ़ के वित्तीय वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस का बजट किस तिथि को विधानसभा में पेश किया गया है? इनका सही आंसर होगा 6 मार्च 2023 को विधानसभा में पेश किया गया छत्तीसगढ़ का वित्तीय वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस का बजट। इसे याद रखेंगे, इस डेट को, इससे क्वेश्चन बन सकते हैं। याद रखेंगे, इस बजट को छत्तीसगढ़ के भरोसे का बजट 2023 नाम दिया गया है, इसे भी याद रखेंगे। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल द्वारा एक ब्रीफ केस में पेश किया गया जो गौठान में निर्मित गोबर पेंट से रंगा है। इनमें छत्तीसगढ़ महतारी और कामधेनु का भित्ति चित्र उकेरा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, छब्बीसवीं अखिल भारतीय वन खेलकूद प्रतियोगिता में कौन सा राज्य ग्यारहवीं बार चैंपियन बना है? तो इसका सही आंसर होगा छत्तीसगढ़ राज्य ग्यारहवीं बार चैंपियन बना है। याद रखेंगे, हरियाणा राज्य के पंचकुला में संपन्न हुए छब्बीसवीं अखिल भारतीय वन खेलकूद प्रतियोगिता में छत्तीसगढ़ ग्यारहवीं बार ओवरऑल चैंपियन बना है। छत्तीसगढ़ ने कुल एक सौ चौंसठ मेडल जीत हासिल किए हैं। याद रखेंगे, एक सौ चौंसठ मेडल छत्तीसगढ़ ने जीता है। इसने कर्नाटक को पछाड़ते हुए पुनः अपना प्रथम स्थान कायम रखा है। छत्तीसगढ़ के वन विभाग टीम ने क्रिकेट में जम्मू कश्मीर को हराकर सातवीं बार गोल्ड मेडल प्राप्त किया है। इसी तरह फुटबॉल में हरियाणा की टीम को हराकर छत्तीसगढ़ ने प्रथम स्थान प्राप्त किया है। छत्तीसगढ़ के बास्केटबॉल टीम ने कर्नाटक की टीम को हराकर गोल्ड मेडल जीत हासिल किया है। इन सभी पॉइंट को अच्छे से याद रखेंगे क्योंकि इससे क्वेश्चन बन सकते हैं। कोट वाले क्वेश्चन आराम से बनाए जा सकते हैं। वेट लिफ्टिंग, पावर लिफ्टिंग में कुल उन्नीस स्वर्ण पदक, टेनिस में बारह स्वर्ण पदक, बैडमिंटन में चार स्वर्ण पदक, तैराकी में छः स्वर्ण पदक, एथलीट में अठारह स्वर्ण पदक, दस रजत पदक और आठ कांस्य पदक जीत हासिल किए हैं। इसी प्रकार टेनिस में नौ स्वर्ण और दो रजत पदक जीत हासिल किए हैं। अगला प्रश्न देखिए, शहरी भारत में चौरासी दशमलव ग्यारह प्रतिशत की तुलना में ग्रामीण भारत में साक्षरता दर कितने प्रतिशत है? वेरी वेरी आईएमपी क्वेश्चन है। इनका सही आंसर होगा ग्रामीण भारत में साक्षरता की दर अभी वर्तमान में छः दशमलव सतहत्तर प्रतिशत है। चलिए ध्यान देंगे, शिक्षा मंत्रालय के अनुसार बिहार में इकसठ दशमलव आठ प्रतिशत सबसे कम साक्षरता दर है। इसके बाद अरुणाचल प्रदेश में पैंसठ दशमलव तीन प्रतिशत, राजस्थान में छियासठ दशमलव एक प्रतिशत है। केरल में उच्चतम साक्षरता दर है जिसमें चौरानवे प्रतिशत लोग वहाँ के साक्षर हैं। इसके बाद लक्षद्वीप जहाँ इक्यानवे दशमलव पचासी प्रतिशत और मिजोरम में इक्यानवे दशमलव तैंतीस प्रतिशत साक्षर हैं। अगला प्रश्न देखिए, नोनी सुरक्षा योजना के अंतर्गत कितने हजार से अधिक लाभ दिया गया है? तो इनका सही आंसर होगा नोनी सुरक्षा योजना के अंतर्गत अब तक छत्तीस हजार से अधिक बेटियों को लाभ दिया गया है। याद रखेंगे, पात्र बेटियों को पाँच वर्ष तक पाँच हज़ार रुपये दिया जाएगा, इसे याद रखेंगे। कुल पच्चीस हज़ार रुपये दिया जाएगा पाँच साल में। अट्ठारह वर्ष की आयु एवं बारहवीं की शिक्षा पर एक लाख रुपए की सहायता राशि दिया जाएगा। अब तक छत्तीस हज़ार से अधिक लोगों को लाभ दिया जा चुका है। अगला प्रश्न देखिए, सत्रह से अट्ठारह मार्च को शंघाई सहयोग संगठन पर्यटन मंत्रियों की बैठक कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो इनका सही आंसर होगा वाराणसी में आयोजित किया जाएगा। चलिए ध्यान देंगे, भारत में सत्रह से अट्ठारह मार्च को काशी, उत्तर प्रदेश में शंघाई सहयोग संगठन पर्यटन मंत्रियों की बैठक की मेजबानी करेगा। वाराणसी को शंघाई सहयोग संगठन की पहली सांस्कृतिक राजधानी के रूप में नामित किया गया है। पर्यटन मंत्रियों की बैठक के दौरान शंघाई सहयोग संगठन के सदस्य देशों के बीच पर्यटन में सहयोग के विकास एवं एक संयुक्त कार्य योजना बनाई गई है। इन सभी पॉइंट को अच्छे से याद रखेंगे। प्रदेश सरकार द्वारा संचालित अंगना में शिक्षा कार्यक्रम को किस वर्ष के लिए स्कॉच अवार्ड दिया गया है? तो इसका सही आंसर होगा प्रदेश सरकार द्वारा संचालित अंगना में शिक्षा कार्यक्रम को वर्ष 2022 के लिए स्कॉच अवार्ड दिया गया है। वेरी आईएमपी क्वेश्चन है। चलिए इंपॉर्टेंट फैक्ट को याद रखेंगे क्योंकि इससे कोट वाले क्वेश्चन बनाए जाते हैं। कड़ी प्रतियोगिता के बाद राज्य में समग्र शिक्षा द्वारा संचालित अंगना में शिक्षा कार्यक्रम को वर्ष दो में किए गए कार्य के लिए स्कॉच अवार्ड 2022 दिया गया है। अंगना में शिक्षा कार्यक्रम शिक्षिकाओं के समूह द्वारा संचालित किया जाता है। याद रखेंगे, अंगना में शिक्षा कार्यक्रम शिक्षिकाओं के समूह द्वारा संचालित किया जाता है।
स्कॉच अवार्ड एक स्वतंत्र संगठन द्वारा डिजिटल, वित्तीय और सामाजिक समावेशन के क्षेत्र में सर्वोत्तम प्रयासों के लिए प्रदान किया जाता है। इस पॉइंट को भी याद रखेंगे, इससे भी क्वेश्चन बनेंगे। कोरोना के समय बच्चों की पढ़ाई निरंतर जारी रखने के लिए जब अलग अलग नवाचार किए जा रहे थे, तब शिक्षिकाओं ने मिलकर अंगना में शिक्षा कार्यक्रम की शुरुआत की गई। आगे देखिए, इस कार्यक्रम के जरिए माताओं को जोड़कर घर पर रहते हुए बच्चों को सिखाने में मदद करने के लिए प्रोत्साहित किया गया। ग्राम स्तर पर बेहतर कार्य कर रही महिलाओं को स्मार्ट माता के रूप में चयन कर सम्मानित भी किया गया है। इस पॉइंट को भी याद रखेंगे, इससे भी क्वेश्चन बनेंगे। अगला प्रश्न देखिए, पिछले वीडियो में हमने आपसे प्रश्न पूछा था कि 13 मार्च को योग महोत्सव 2023 का आयोजन कहाँ किया जाएगा, तो इनका सही आंसर होगा 13 मार्च को नई दिल्ली में आयोजित किया गया है। अब आपके लिए आज का प्रश्न है, प्रदेश सरकार द्वारा संचालित तुहर सरकार तुहर द्वार के अंतर्गत अब तक कितने लाख स्मार्ट कार्ड आधारित पंजीयन प्रमाण पत्र एवं ड्राइविंग लाइसेंस आवेदकों के घर भेजे जा चुके हैं? तो इनका सही आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिए। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय छत्तीसगढ़।